कि हैं वेलकुम तो मैं चैनल आयामीधा मैं आपको कर्मा चौत के लुक के बारे में बताने वाली हूं तो इसलिए आपको अगर यह लुक अच्छा लगा है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें लाइक करें क्योंकि मुझे बहुत खुशी होगी तो अगर आपको यह लुप बहुत अच्छा लगाओ तो मैं अपने चैनल को अल्रेट पहले से मुझे जुक की हूं अब मैं मुष्राइजर लगा थी हूं लाख मे का मैं आप सालीम का मुष्राइजर लगाएं रही हैं नहीं आउसरे रिख लिखानाए इस तरीकिस से पूरी मिक्स कर लेंगे यूज करने जा दिया हूं गाइस इसे दो से दो से तीन ड्रॉप लें अब मैं एनवाई का प्राइमर यूज करने जा रही हूं यह सारे लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे यह सारे प्रोड़क्त मैं फर्स राइं यूज कर रही हूं यह मैं इसके रिफ्यू काफी अच्छे थे इसलिए मैंने भी सोचा कि मंगा लेती हूं अब मैं कंसीलर यूज कर रही हूं फिट मी का मैबलीन यह मेरा फेवरेट कंसीलर यह मुझे काफी अच्छा लगता है अच्छे से मिक्स होता कि अगर आप यह रखोगे तो यह बहुत अच्छे से मिक्स होता है कि एनवाइ का यह आईब्रो पैंसिल है यह एनवाइ का आईब्रो पैंसिल है मैं इसे यूज कर रही हूं अपने आईब्रो को अच्छी तरीके से मैं फिल कर ले रही हूं कि अच्छी तरीके से फिल कर ली अब मैं आईब्रो यह मैंने राची से बाइ किया था इसलिए इसकी कोई लिंक नहीं है मैं सेड़ो पैलेट मैंने ग्रीन कलर की पैनी है तो मैं सोच्रियों की कुछ मिक्स करके इसमें लगाँ यह मैंने हेलो कीट्री यह मैंने अमाजॉन से नंबाई की थी यह मुझे काफी अच्छा लगा प्लस यह पिंकी पिंकी है तो इसलिए और ज्यादा मुझे अच्छा लगा तो इसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दोंगी सी मैं इस कलर का चूज कर रही हूं यह कलर प्लस पिंक है अब इसे जदा दबा दबा कर आई सी उपर ना लगाएं पिंदे और प्लस यह लिए लगाएं जब सुआएं झाल ना लगाएं झाल, टेवा है झाल, झाल, झाल इस तरीके से आप अच्छे सी से फिल कर लूँ अब मैं दूसरी कलर यह लगाऊंगी ब्राउन में है यह ताकि अच्छे से साइन करें यह मेरे स्कीन कलर की है मुझे यह कलर बहुत अच्छा लगता है अब मैं मैबलीन का अब मैं मैबलीन का लाइनर लगाऊंगी मुझे मैबलीन का लाइनर मस्करा यह सारे बहुत अच्छे लगते हैं सब मेरे फेवरिट हैं अच्छे ने बिंग बनाई है मुझे काफी पसंद है मैंने लाइनर थोड़ा मोटर रो किया है मुझे लाइनर मोटर बहुत अच्छा लगता है इसलिए मैं लाइनर को तुरह मोटर रखा है अब मैं मस्करा लगाऊंगी मैं तो काचिन काता यूज नहीं करती हूँ बच्छे मैं ऐसे लाइक में आइकॉनिका मैं कासल यूज करती हूँ तो मैंने सोचा चलो करवा चौआत है तो फिर इसलिए थोड़ा था मैंने काजल लगाया अब मैं फिटमी का लैक में फिटमी का फांडेशन लगाऊंगी यह मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है अच्छा था है बहुत हराम से मिक्स हो जाता है मैं अपने लिप पर लिप लप का लैक में लिप लप का मैं लिप बाम लगा लेती हूं ताकि मेरा लिप मॉस्टराइज्ड है पहले से ही इसलिए अब मैं यह उम्पैक्ट कर यूज करती हूं मैं मैं बलीन का वाइट कॉम्पैक्ट यूज कर रहे हूं यह मुझे बाद अचा लगता कॉम्पैक्ट अब मैं ब्लू हेवन का ब्लशर यूज कर रही हूं ऐसे में तो मेरे ऐस एड़ोफ पैलेट में यह ब्लशर है बट मैंने अलग से भी ब्लू हेवन का मंगवाया मैं सुचे कि चलो यूज करके देखते हैं झाल अब मैं मिस्स रोज का हाइलाइटर यूज करूंगे मुझे हाइलाइटर यूज करना बहुत अच्छा लगता है और यह जो शाइन करता है वो तो मुझे और काफी अच्छा लगता है तो काफी अच्छा शाइन देता है मुझे बहुत अच्छा ने कर दो है तो है तो है तो है तो है तो है कि मैं आइस के भी कॉर्णर में हाइलाइटर योज़ कर ले रहे हूं कि अधर आप हाइलाइटर योज़ करें आप हाथ से आपके हैंड से फिंगर से बहुत अच्छा मिक्स होता है अब मैं एनवाई की लिप्स्टिक यूज़ कर रही हूं रेड कलर की है यह करवा चौथ है तो मैंने सोचा कि रेड रखती हूं मैं लिप्स्टिक मुझे वैसे तो रेड कलर बहुत अच्छे लगते हैं और अभी मेरी रेसेंट में साथ हुई है तो मेरे पास डार्क डार कलर के ही लिप्स्टिक है तो इसलिए यह का आले शेयर है आता है कि यह बहुत लॉंग रस्टिक है थी शेयरूस करना बहुत ही अच्छा है मुझे तो यह परस्टैली बहुत अच्छा लगा यह काफी लॉंग बँग्फिक्ष लका क्योंकि मैंने मैं रेसेंट में यूज आ खेना शो कर लिया है तो मेरी जुएलरी है कर दो कि मैं सोची कि हूँ है कि मुझे बहुत अच्छा लगता है कर दो कि मैं अच्छा लगता है तो इसलिए है कि मैं अच्छा लगता है सिर्फ पे जुड़ा बनाना सिर्फ साडियो और जुड़ा कि अख़ें आप इस अच्छा लगता है तो इस अच्छा लगता है काफी अच्छा लगता है सिंदुर और विन्दी के बीना तो यह धूरा है तो मैंने अच्छा लगता है बहुत सारी इसमें आजाते हैं कितना बड़ा सव है कि मैंने सिल्की साड़ी पैने हुई है मैंने सोचा कि करवाचाओत के लिए जूस करती हूं अगर मेरा मेकप अच्छा लगा हो आप लोग प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें क्योंकि यह मुझे काफी काफी मॉटिवेट करता है तो असलिए आप लोग देख सकते हूं कर देख सकते हूं झाल झाल झाल